तांडव के बाद the I&B ministry has gotten so actively involved and there's such a strong surveillance on everything और सेंसर भी शायद जल्द ही ओटीटी को पूरी तरह कंट्रोल करेगा। मेरी 16 फिल्में शेल्व हुई 10 साल के दौरान, शुरू होकर बंद हुई।
What are you saying?
एक फिल्म 80% शूट हुई और वो बंद पड़ गई। फिर मैं 3 साल यशराज में एक फिल्म बना रहा था, वो बंद हो गई। एक BJP भी अब इतनी मॉन्स्टर बन गई है क्योंकि वो 70-80 साल का अपना डर लेकर आए हैं।
प्लीज यार, हम तो हैं ही, हम तो यही। हाँ बिल्कुल।
वो इतने डरे हुए थे कि यार हमको ख़त्म कर देगी ये दूसरी कौम, कि हम अब राक्षस बनकर ख़त्म कर देते हैं उनको। It comes from fear. So fear is actually everybody's biggest enemy. And this something I was telling people in every interview कि मैं 2003 जनवरी में आया हूँ। एक्चुअली 17 नवंबर में Ajji रिलीज़ हुई। That's almost 15 years. ऐसे जब उस दिन अगर मैं दादर पे उतरता और कोई मुझे कहता कि भाई तेरी किस्मत में ना 2017 में रिलीज़ है, उसके पहले कुछ नहीं होगा तेरा, मैं सीधा वापस चला जाता।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। मेरा नाम सत्यम है, मैं न्यूज़ क्लिक से हूँ और ये हमारा सीरीज़ ऑफ इंटरव्यूज़ है NC Hangout के लिए, जो कि हम आपके साथ कर रहे हैं।
अच्छा।
हमारा वीकली शो है और हम हर हफ्ते किसी ऐसे इंसान के साथ बात करते हैं जो कि हमको लगता है जिसने कमेंडेबल काम किया है cinema के फील्ड में या आर्ट के फील्ड में, थिएटर, राइटिंग, ये सारी चीज़ें। सबसे पहले मैं यही सवाल आपसे पूछूंगा कि Joram जो है, मैंने जीशान से बात की थी अभी परसों से एक दिन पहले, तो उन्होंने थोड़ा बहुत बताया हमको Joram के बारे में।
हम्म। हम्म।
आप बताइए कि कहाँ से कहानी आई और is it also written and directed by you, written by also by you? तो Joram के बारे में बात करते
एक तो मेरी सारी फिल्में मैं खुद लिखता हूँ। ये एक अजीब सी चीज़ है जो एक इंसान लिखता है और कोई और आकर उसको दर्शाता है, ये मैं समझ नहीं पाता हूँ।
हैं।
All the greatest I think film makers across the world, वो अमेरिका हो या कोई भी देश हो, स्पेशली यूरोप, खुद ही लिखते हैं। अगर आपने लिखा नहीं पेपर पे तो आप अपने जहन में कैसे बिठाओगे for it to be the truest vision on screen.
या
तो I get asked this often and I say कि any director who really needs to make a good film, पहले उनको अपनी फिल्म लिखनी पड़ेगी, किसी और से नहीं लिखवा सकते। तो ये मटेरियल और ये politics अराउंड डेवलपमेंट, आदिवासी की डिस्प्लेसमेंट, और हम आ, बिना उनसे इजाज़त मांगे उनकी ज़मीन लेकर, ज़मीन से आयरन ओर और बॉक्साइट निकाल कर अपनी अर्बन लाइफ की जो चीज़ें हैं उनको जो बनाते हैं, ये चीज़ मुझे ऑलमोस्ट बीस साल से बॉदर कर रही है।
हम्म। Okay.
तो मैं 2010 में I travel those areas एकदम ग्राउंड रियलिटी समझने को कि बहुत सारी चीज़ें रिपोर्ट होते होते शहर तक आते आते बहुत मैंगल्ड हो जाती हैं।
हाँ।
वो एकदम सही आ, वो पिक्चर वहाँ की आपको कभी नहीं आती यहाँ पे। तो आई ट्रैवल्ड और I just travelled for I think six weeks but 2010 फरवरी की बात है और हो गए उसको तेरह से ऊपर साल। And I had stories for the rest of my life तो मैं तब से फ़िल्मों में ये मेरी दूसरी फीचर है अराउंड द सिचुएशन मेरी पहली फ़िल्म थी ऊँगा, जो कभी रिलीज़ नहीं हुई, जिसको मैंने एक नावल में कन्वर्ट किया।
हाँ। ओके।
यंग एडल्ट नावल तीन साल पहले छपी। दो शॉर्ट फिल्म्स बनाई है मैंने सिचुएशन को लेकर। तो कहीं ना कहीं वो politics से वो पहला इम्पल्स आया। फिर आप चाहते हो कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऐसी फ़िल्म को देखें और इस सिचुएशन को समझें, इसके बारे में सोचें और मूव हों। तो कोशिश थी कि और एक्सेसिबल तरीके की फ़िल्म बनाई जाए, एक थ्रिलिंग फ़िल्म बनाई जाए, क्योंकि हम जितना भी उसको आर्टिस्टिक और पॉलिटिकली बहुत politics को बहुत फोरफ्रंट में रखें, उतने ही कम लोग देखेंगे और वही लोग देखेंगे और अप्रिशिएट करेंगे जो ऑलरेडी आपसे अग्री करते हैं।
हाँ।
तो ये फ़िल्म वो कोशिश थी।
सर्कल के लोग देखेंगे सिर्फ़।
जी?
एक सर्कल के लोग देखेंगे सिर्फ़।
हाँ, और ये फ़िल्म वो कोशिश है कि वो सर्कल के बाहर ये बात जा सके और वो सारे लोग इसको देखें और सोचें इन चीज़ों के बारे में जो बिल्कुल ना अग्री करें हमसे और एक डायलॉग शुरू हो।
मैं मनोज वाजपेयी का देख रहा था कहीं इंटरव्यू, कह रहे थे कि झंडा लेकर चलने वाला डायरेक्टर है Devashish Makhija, क्रांतिकारी डायरेक्टर है बिल्कुल।
हम्म। क्रांतिकारी बुलाया था मुझे उन्होंने। हाँ, उन्हीं के वजह से मेरी करियर बनती है और फिर बिगड़ती भी है।
<laughs> तो कितना क्रांतिकारी हैं आप।
क्रांतिकारी तो मैं अंदर हूँ, बट मैं वो बाहर दिखने नहीं देता हूँ, क्योंकि जैसे ही वो मेरे चेहरे पे आ गया ना, तो डायलॉग ख़त्म हो जाती है।
हाँ।
वो सामने वाला फिर बात नहीं करना चाहता अगर वो मुझसे सहमत नहीं है तो।
हम्म। हाँ।
और मेरी फ़िल्मों के थ्रू मेरी कोशिश हमेशा ही रहती है कि मैं जो उन लोगों से बात करूँ जो मुझसे असहमत है।
अग्री नहीं करते।
नहीं तो पॉइंट क्या है, आर्ट का क्या पॉइंट है? क्योंकि हम वो उसी एको चेम्बर में बात करते रहेंगे तो and I get asked this also, does an artist change the world? I am like no, an artist can't change the world until the artist goes beyond his his art.
His art.
I mean, what he believes is his art. So in my writing, in my uh, मेरे किताबों में मैंने कई सारी किताबें लिखी हैं, बच्चों की किताबें लिखी हैं, वहाँ मैं थोड़ा और क्रांतिकारी हो सकता हूँ, क्योंकि वो वैसे भी लोग जो मुझसे असहमत हैं, आज तो लोग आजकल तो लोग पढ़ते भी नहीं हैं, तो वहाँ मैं थोड़ी और अनफिल्टर्ड और थोड़ी और फ्रीडम से अपने आप को एकदम अनफिल्टर्ड पेश करता हूँ। बट फिल्मों में मेरी प्राइमरी कोशिश रहती है टू स्टार्ट अ डायलॉग। तो वहाँ like I said, the initial impulse is क्रांतिकारी, बट उसके बाद by the time we reach the film इतने सारे लोग भी जुड़ जाते हैं ना।
या कैसे आप पेश कर रहे हो?
तो एक मनोज बाजपेयी, एक जीशान आयूब और क्रू और एक जी स्टूडियो, ऐसे लोग जुड़ते हैं तो वो थोड़ा एक्सपैंड ही होता रहता है उस फिल्म का दायरा।
हम्म। मनोज के साथ आपने पहले भी Bhonsle में भी काम किया है, तांडव में काम किया है और ये तीसरी फिल्म है।
तांडव में क्या है, हाँ,
कितना आप उनको इस्तेमाल करने वाले हैं और मतलब क्या आपको कितनी गुंजाइशें लगती हैं बेसिकली मनोज वाजपेयी में as an actor?
he is the only reason I keep working with him is क्योंकि उनको देखो आप, वो आप उनको कुछ भी बना सकते हो।
हाँ। हम्म।
बहुत सर उन फिजिकली आप बाकी एक्टर्स को देखो who are in the same star kind of category as him, वो इतना जिम करते हैं कि वो थोड़ा सरियल लगने लगते हैं।
हाँ, कैसे? hmm.
और अगर आप एक बूढ़ा कांस्टेबल या एक आदिवासी का कैरेक्टर आप क्रिएट करना चाहते हो, आप वो जिम वाली बॉडी को फिट नहीं कर पाओगे उसमें। वो इतना पुश एंड पुल रहता है कि मेरी फिल्में फिर बनती नहीं है। तो ये इतना इतने नॉर्मल लगते हैं कि वो अगर आप नहीं जानते हो कि वो स्टार है, वो आपके सामने से गुजर जाएंगे, आप रिकग्नाइज भी नहीं करोगे उनको। जैसे Bhonsle में एक शॉट है जहाँ हमने उनको सत्तर हज़ार लोगों के बीच में डाला था, वो पुल आउट करा हमने, सात टेक्स लिए, किसी ने पहचाने नहीं उनको।
हाँ, जहाँ पर उन पर फोकस रहता है। हम्म।
That is the biggest super power he brings to my films, क्योंकि I need him to be so real कि आप भूल जाओ कि आप मनोज बाजपेयी को देख रहे हो।
या तो वेरी गुड।
तो वो एक चीज़ है जो वो लाते हैं। तो film to film that empowers my stories.
कुछ बताओ कैसे पिच किया आपने जीशान को, कैसे लेकर आए Joram में, और मनोज से आपने सबसे पहले बात की थी?
सालों पहले तो जब हम हमने Bhonsle की बात की थी 2014 में, पहली बार हम मिले थे, तो फिर वो बनी नहीं, कई बार सेटअप हुई, शुरू हुई, फिर बंद हो गई।
सालों पहले। हाँ। हम्म।
तो उस दौरान उन्होंने कहा कि मैंने चार पांच शॉर्ट फिल्में बनाई थी 2015-16 में और वो काफ़ी वायरल गई।
हाँ।
तो उन्होंने कहा कि मेरे साथ शॉर्ट फिल्म बनाओ। ऐसा अच्छा, मुझे नहीं मालूम था आप बनाना चाहते हो। तो हमने तांडव बनाई, तांडव से वो दरवाजे खुले।
हम्म। या
तो फिर हमने Bhonsle जब हम बना रहे थे, मेरे पास ये स्क्रिप्ट भी थी। तो हाँ, तो उसने कहा कि आप तुम्हारे पास कुछ और है तो बताओ, हम करते रहेंगे।
Joram की भी।
बिल्कुल, आज तक किसी ने नहीं बोला मेरे को ऐसी बात। तो मैंने दी उनको ये पढ़ने को, तो उन्होंने तभी ये दो हज़ार I think सोलह की बात है, सोलह में ही उन्होंने हाँ बोल दी।
हम्म। Ajji के बाद नहीं किसी ने बोला? Ajji तो बहुत अच्छी गई थी फिल्म।
हाँ, बट वो फिल्म नीश सर्कल्स में ही देखी गई, वो इतना इतना वो एक्सेसिबल मेन स्ट्रीम ऑडियंस ने नहीं देखा जितना वो सर्कल वाले लोग सोचते हैं।
नहीं, मैं
कई सारे लोग मुझे कहते हैं कि वो तो बड़ी हिट थी, ऐसी नहीं थी, वो सर्कल के बाहर के लोगों को नहीं मालूम उसके बारे में।
हम्म, हम्म, हम्म। पर मुझे भी लगता है, मैं तो उसको मेन स्ट्रीम फिल्म मानता हूँ, मतलब नेटफ्लिक्स पर आई थी और <laughs> नहीं, मैं
मैंने भी बनाई मेन स्ट्रीम फिल्म, मैं मानता हूँ मैं बनाई, बट वो मार्केट नहीं हुई।
ओके।
जब तक एक नोन फेस नहीं आता, ये तो हम सब जानते हैं, वो एक चीज़ है जो ये सिस्टम आज तक उस चीज़ से निकल नहीं पाई है।
हम्म।
एक नोन फेस नहीं होता वो मार्केट नहीं करते, और Ajji नोन फेस नहीं थी बोलकर थोड़ी मतलब शेडोज़ में रह गई।
तो लोग उसको मेन स्ट्रीम ना कह के ऑल्टरनेटिव cinema कहते हैं, पैरेलल।
बहुत आर्ट हाउस कहते हैं, और मैं उनको यकीन दिलाने की कोशिश करता हूँ कि यार मैंने बहुत मेन स्ट्रीम फिल्म बनाई है, सिर्फ इसमें एक फेस नहीं है, क्योंकि फेस नहीं है आप इसको मेन स्ट्रीम नहीं मानते हो।
बहुत मेन स्ट्रीम थ्रिलर है यार वो। या
तो मनोज के चलते वो वो सारी चीज़ें खुल गई कि
आप बिलीव करते हो parallel cinema, alternative cinema, art film, इस वाले जो खांचे होते हैं?
नहीं करता हूँ, नहीं करता हूँ। स्पेशली आज के तारीख में वो इतना ओवरलैप हो गया है ना, जैसे अमेरिका में भी वो इंडी मूवमेंट में स्टार्स आ गए, वो इंडी डायरेक्टर्स जब जैसे Steven Soderbergh Sex Lies and Video Tape के ठीक बाद वो बन गया स्टूडियो फिल्म मेकर, बट उसमें भी जैसे ट्रैफिक अगर आप देखो, ट्रैफिक करके फिल्म बनाई थी, उसमें एक बहुत एक आर्टिस्टिक एस्थेटिक है, तो आप उसको आर्ट हाउस फिल्म कहोगे या मेन स्ट्रीम कहोगे, क्या कहोगे?
हम्म। hmm. हम्म। हाँ। हाँ।
बहुत मुश्किल हो जाएगा अभी वो लाइनें खींचना।
ओके। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें,
इंडियन कॉन्टेक्स्ट में ना ये कॉन्सेप्ट ही नहीं था कभी, except for the late seventies early eighties का जो वो छः आठ साल का जो मूवमेंट रहा, क्योंकि वो बहुत ही तगड़ा मूवमेंट था जो रिजेक्ट कर रहा था मेन स्ट्रीम को।
fire, हाँ।
बट वो आई थिंक मेरे हम्बल ओपिनियन में वो ख़त्म हो गई क्योंकि वो रिजेक्ट कर रही थी।
हम्म।
वो सच में क्रांतिकारी थे। तो जब आप रिजेक्ट करते हो किसी चीज़ को, सईद मिर्ज़ा तब भी थोड़े एक्सेसिबल थे।
जैसे सईद अख्तर मिर्जा,
मैं श्याम बेनेगल, गोविंद निहालानी उनकी बात करूंगा, और उनकी फिल्मों ने मुझे एक्चुअली शेप किया है, एक आक्रोश ने मुझे शेप किया है।
श्याम बेनेगल, हम्म।
बट आज मैं वो बनाऊंगा तो मैं एक बहुत बड़ा हिस्सा ऑडियंस का उनको एक्सक्लूड कर दूंगा, तो फिर उसका फ़ायदा क्या है?
आप इग्नोर करते हो, हाँ।
क्योंकि आज हमारी politics और इतनी कॉम्प्लिकेटेड और इतनी दहशतदार हो गई है। I think we need to have more dialogue. हम एक्सक्लूड नहीं कर सकते क्योंकि वैसे भी हमारी कॉम और हमारी सिस्टम एक्सक्लूड ही करने पर लग, लगी हुई है। एटलीस्ट हम एज आर्टिस्ट हम थोड़ा इंक्लूसिव बने, तो वहाँ मुझे लगता है ये जो लाइनें हैं इनको इरेज करना ही बेटर होगा। तो मैं actually I enjoy confusing people. उनको लगता है कि मैंने मेन स्ट्रीम को लगता है मैंने आर्टिस्टिक फिल्म बनाई, आर्टिस्ट्स को लगता है कि मैंने बड़ी मेन स्ट्रीम फिल्म बनाई।
कि तो मेन स्ट्रीम फिल्म बना दी।
तो ना आर्टिस्ट मुझे अपनाते हैं ना मेन स्ट्रीम मुझे अपनाती है।
तो अब जैसे Joram आ रही है क्योंकि जी स्टूडियोज मिला हुआ है उससे, तो सबको लगेगा कि तो बिल्कुल
बिल्कुल, और सारे फेस्टिवल्स में उसको इंडी फिल्म कह रहे हैं, तो मैं उनका वो भ्रम तोड़ नहीं रहा हूँ।
<laughs>
लाइक जी स्टूडियो ने इंडी फिल्म बनाई, बहुत अच्छी बात है। फिर अगर आप सोचो कि स्टूडियो इंडी फिल्म कैसे बना सकता है, क्योंकि उसका डेफिनेशन ही है नॉन स्टूडियो फिल्म, ऐसे वो आप सोचो, क्योंकि ये वर्ड्स हमने इनका इजाद नहीं किया है, ये वर्ड्स आई हैं अमेरिका से।
हम्म। एग्जैक्टली। <laughs> हम्म।
वहाँ भी आज तक जो छोटी इंडी फिल्म बनती है वो एक फॉक्स सर्चलाइट बनाती है, वो तो हो गई ना स्टूडियो, तो किस बात का indie?
हाँ। हम्म।
Then is the artist prerogative, वो आर्टिस्ट डिसाइड करता है कितना आर्टिस्टिक है और वो कितना एक्सेसिबल है, और वो बहुत डिफिकल्ट है वो लाइंस खींचना, और उसमें मुझे मज़ा आता है।
और कितना मेन स्ट्रीम है।
तो then you can't decide your audience. तो आपकी ऑडियंस अचानक से, जैसे Bhonsle तीन साल तक रिलीज नहीं हो रही थी, अचानक से लॉकडाउन में सोनी लिव करके एक ओटीटी शुरू हुई, उनकी पहली रिलीज Bhonsle थी, वो वायरल हो गई।
हाँ। हम्म। मैंने हैबिटेट में देखी थी।
हाँ, वो सबसे अच्छी स्क्रीनिंग थी Bhonsle की।
हाँ, हैबिटेट में देखी थी मैंने।
बट सोनी लिव ना हमको उम्मीद थी कि वो फिल्म वायरल होगी, तो कोई नहीं कह, कह, कह सका कि ये मेन स्ट्रीम फिल्म है कि आर्टिस्टिक फिल्म है।
स्टिल हाँ। हाँ, वो तो आपने किया था अप्रोच और, और प्लेटफॉर्म्स को अपार्ट फ्रॉम सोनी?
सबको, सब।
नहीं, किसी ने लिया।
और सोनी को भी आपने अप्रोच किया कि
Uh, नहीं तो ये प्रोड्यूसर्स और सोनी के बीच बातें हो रही थी तो सोनी लिव क्या है कब आएगी किसी को नहीं मालूम था।
हम्म।
वो तो अचानक से क्रिएट हुई और Bhonsle को रिलीज़ करके लॉन्च हो गई।
ओके। और बहुत सही था वो तो मतलब हाँ exactly.
हाँ तो that that was just a stroke of luck but the fact that nobody could call Bhonsle an art house or a mainstream film was a lot of fun for me कि आप बॉक्सेस में ना ना डालो। आप देखो पसंद आई तो पसंद आई नहीं आई तो डायलॉग करते हैं ना।
शुरू की बात करते हैं आपकी शुरुआत की मतलब कहाँ आपका जन्म हुआ कहाँ पढ़ाई हुई और फ़िल्मों में लिखने में क्योंकि बहुत सारी चीज़ें करते हैं आप। You just gifted me a poetry book मतलब आई ओके अच्छा वो short story but you also write poetry you write you have written novels also और आप फ़िल्में बनाते हैं आप फ़िल्में लिखते हैं ग्राफिक आर्ट भी करते हैं और कुछ
hmm. नहीं बुक ऑफ़ शॉर्ट स्टोरीज हाँ। I write poetry मेरी पोइट्री की एंथोलॉजी इस साल पब्लिश हो रही है। I written novel हाँ और मैंने ग्राफिक आर्ट भी किया है मेरा एक सोलो शो भी हुआ है पंद्रह साल पहले। मैं हाँ स्कूल हाँ मैं स्कूल और कॉलेज में डांसर था और मेरी बैंड का लीड सिंगर था तो बहुत सारी चीज़ें थी तो मैं कंफ्यूज था।
तस्वीरें भी खींचते हैं आप। क्या बात।
तो मैं बिल्कुल तो मैं एक थिएटर ग्रुप का हिस्सा था कैलकाटा में दी एक्शन प्लेयर्स।
एक्ट किया आपने? चलिए तो हम शुरू से शुरू करते हैं बहुत मज़ा आ रहा है मुझे। जी हाँ।
तो कलकत्ता का हूँ मैं पैदाइश कलकत्ता की है। मेरे पेरेंट्स मेरी पूरी फैमिली सिंधी है। मेरे दोनों पेरेंट्स की पैदाइश which is now known as Pakistan वहाँ पे हुआ।
हम्म। ओके हम्म।
पार्टीशन में सब आए यहाँ पे।
हम्म।
तो बहुत ही हालात के मारे रेफ्यूजी फैमिली में पैदा हुआ मैं। तो I was confuse मैं सारी चीज़ें करता था स्कूल में।
हम्म।
I was in the band I was in the dance team कलकत्ता, मैं बम्बई आया चौबीस की उम्र में।
school में आप थे कलकत्ता में?
तब तक सब कुछ, तीन साल मैंने काम भी किया एडवर्टाइजिंग में।
ओके तो स्कूल कॉलेज ये सब दिल विल टूटना सब स्कूल कॉलेज कलकत्ता में हो गया।
सब वो सब बॉम्बे में हुआ।
अच्छा वो सब बहुत क्या बात है।
हाँ मैंने दिल किसी को दिया नहीं कलकत्ता में। हाँ आर्ट आर्ट आर्ट। मैं हाँ तो बहुत सारी चीज़ें मैंने करी, थिएटर करा फोटोग्राफी की, फिर एडवर्टाइजिंग में गया क्योंकि मुझे लिखना और आर्ट दोनों पसंद था तो मैं आर्ट डायरेक्टर, कॉपीराइटर, मैं एक ही था जो खुद मैं मैं एक मैं एक टीम था।
जी तो कलकत्ता में स्कूल कॉलेज? हम्म।
मैं खुद ही कॉपी लिखता था और अपना आर्ट भी खुद करता था।
हाँ।
सोचा कि शायद एडवर्टाइजिंग में मुझे ये सारी चीज़ें करने को मिली, बट वो दो तीन साल में दिल उब गया क्योंकि वो एक एक एड थी जिसके लिए मुझे एक अवार्ड मिला, एक होर्डिंग था, क्योंकि एड कैलकाटा एडवर्टाइजिंग में तब मोशन वर्क नहीं होता था, सिर्फ प्रिंट वर्क होता था, ओनली स्टिल।
हम्म। स्टिल होता था हाँ।
तो मैं वो होर्डिंग के नीचे खड़ा था कुछ दो घंटे, और ये 2002 की बात है, और लोग आ रहे थे जा रहे थे, और मैं सोच रहा था कि यार यहाँ किसी को नहीं मालूम कि मैंने ये बनाई है, तो मेरा कुछ होगा नहीं एज एन आर्टिस्ट एडवर्टाइजिंग में। मैं लिटरली मैं एक थर्सडे को मैं एक अनरिजर्व कंपार्टमेंट में बैठा हूँ और दादर स्टेशन में उतरा हूँ। वो थर्सडे का फ्राइडे हो जाता, मैं Mumbai नहीं आता। मैं इतना अंदर से टूट गया था एज एन आर्टिस्ट कि मुझे और करना है, बहुत कुछ हासिल करना है, कलकत्ता में नहीं कर पाऊँगा।
You had the resources then?
I didn't have the resources. My mother had just passed of cancer.
और हमारा आखिरी रुपया खर्च हो गया था उनकी ट्रीटमेंट पे। तो मैंने अपने फादर को अकेले छोड़ा कैलकाटा में और मैं आ गया। तो मैं तीन रात गोरेगांव स्टेशन पे सोया। वो सारी स्ट्रगल वाली चीज़ें करी। मैं क्लीशे हूँ, मैं वो बॉम्बे स्ट्रगल क्लीशे हूँ।
क्लीशे। रघुवीर यादव तो कहते हैं स्ट्रगल कुछ होता ही नहीं।
अच्छा।
उन्होंने एक जगह बोला है अभी बहुत रिसेंटली सब रील वायरल हो रही है, सारे एक्टर शेयर कर रहे हैं उसे, जो कि अब सक्सेसफुल हो चुके हैं, वो लोग शेयर कर रहे हैं।
हम्म। हाँ नहीं होती है यार। और क्या है कि सौ में से निन्यानवे लोग ना वो they don't make it and it's not like they were less talented क्योंकि एक मैं जब आया था मैं मैं भी ये सोचता था कि मैं किस्मत अपनी बनाऊंगा, किस्मत बोल के कोई चीज़ नहीं है।
वो कह रहे हैं कि वो तो मेहनत है आपकी, स्ट्रगल नहीं है।
बट मेरी सोलह फिल्में शेल्व हुई दस साल के दौरान, शुरू होकर बंद हुई।
What are you saying?
एक फिल्म एट्टी परसेंट शूट हुई और वो बंद पड़ गई। फिर मैं तीन साल यशराज में एक फिल्म बना रहा था, वो बंद हो गई 2003 में जनवरी।
और आप Mumbai आए थे? ओके।
आते ही मैंने ब्लैक फ्राइडे पे काम किया था।
हम्म।
वहाँ मेरी किस्मत खुली, मुझे अनुराग मिल गए and I had done six months of crime journalism also with Asian Age.
अच्छा।
तो उन्होंने कहा कि रिसर्च करोगे कुछ? मैं बोला हाँ।
एशियन एज, जिग्ना वोरा।
नहीं, मैं कलकत्ता की बात कर रहा हूँ, वहाँ नहीं थी वो।
अच्छा, ओके।
हाँ, और मैं 2001, 2000, 2001 की बात कर रहा हूँ।
हाँ। एक दो के, हाँ ठीक है।
हाँ, तो आ, मैं कहा हाँ करूँगा। जैसे मैं घुसता रहा मुझे समझ में आया कि यार बहुत कुछ है इसमें करने को।
हम्म।
Then I assisted him on the script, then I assisted on the film. तो वो डेढ़ साल मेरी फिल्म स्कूल थी। उसके बाद मैं बंटी और बबली पे एसोसिएट डायरेक्टर था, Surprisingly black Friday, Bunty और बबली।
okay.
तो within between those two films I realise कि यहाँ एक स्पेक्ट्रम है, it's not this और दिस, बीच में इतनी बड़ी जगह है and you can occupy that space anywhere. तो दोनों मेरी स्कूलिंग रही है। तो उसके बाद
Then यशराज के साथ कौन सी फिल्म बना रहे थे आप?
तो उनकी एक टाई अप हुई थी वॉल्ट डिज्नी के साथ, दो फिल्मों की। पहली फिल्म थी road side Romeo, animation film
हम्म। okay. हाँ वो नहीं बनी थी, सैफ अली खान।
जी, मेरी दूसरी फिल्म थी। और मैं एनिमेशन प्रोडक्शन में साढ़े तीन साल था। और डिज्नी बार बार यशराज को कह रही थी कि रोड साइड रोमियो,
पर वो तो बहुत ज्यादा सामने आ गई थी मेरे ख्याल से, ट्रेलर रिलीज हुआ था कुछ।
नहीं नहीं, वो रोड साइड रोमियो की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं दूसरी फिल्म की बात कर रहा हूँ।
ओके।
रोड साइड रोमियो रिलीज हुई थी और वॉल्ट डिज्नी की के तब छिहत्तर साल के इतिहास में उनकी पहली फ्लॉप थी।
हाँ हाँ वो मैं एकदम से घबरा
और उन्होंने बार बार कहा था कि यार ये स्क्रिप्ट वर्क नहीं कर रहा, पर टाई अप था तो जो बनी वो सो बनी।
हम्म। वो खैर बनी, हाँ।
पर मैं रिपोर्ट कर रहा था एलए में जॉन लैसेटर को, जो पिक्सार चलाते हैं, और मेरी फिल्म के साथ बहुत बड़े सपने थे उनके, बट क्योंकि वो पिट गई, they broke the tie up और मेरे साढ़े तीन साल वहाँ पे ज़ीरो हो गए।
हम्म।
Although I had a three film deal, तो मैं छोड़ के निकल गया। मैंने कहा यार साढ़े तीन साल किसको कहते हैं, तो साढ़े तीन साल में तो करियर बन के ख़त्म हो जाती है। मैंने कहा मैं वापस आऊँगा अगर आऊँगा, बट मुझे अब जाने दो।
ठीक है।
तब मैं चला गया छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्रा, ये politics रिसर्च करने की।
तब आप गए थे छः हफ्ते।
मेरे अंदर ये सारी चीज़ें थी, पर मैं बना रहा था एनिमेशन फिल्म, तो मैंने वो फिर वो जर्नी मैंने छोड़ दी, मैंने नई जर्नी शुरू की। तो उस दौरान मैंने कुछ सोलह फिल्में, प्रोड्यूसर्स आए, फिर एक्टर्स भी आए। एक फिल्म जैसे मैंने कहा एट्टी परसेंट शूट हुई, उसका नाम था भूमि, जिसमें मैं राइटर और को डायरेक्टर था।
हम्म।
और ये सारी बंद पड़ गई एक, एक के बाद एक। तब मुझे लगा कि यार किस्मत बोल के एक चीज़ है। Coming back to रघुवीर यादव, 99 out of 100 people don't make it. ऐसा नहीं है कि वो मेहनत नहीं कर रहे थे या टैलेंटेड नहीं थे, किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया। ये अब रेट्रोस्पेक्ट में मैं कह सकता हूँ।
You are believing it.
I can't help it, I have seen failure and I have seen so much failure that I realize कि I no matter how hard I tried, I couldn't have changed my destiny. So somewhere in 2014, then when Manoj met me, एक शायद एक जॉइंट डेस्टिनी थी, बट मेरी लाइफ चेंज होने लगी। मेरी शॉर्ट फिल्म्स अचानक से वायरल होने लगी।
हाँ।
मैंने पांच शॉर्ट फिल्म्स बनाए उस एक साल में।
तांडव की वजह से तो काफ़ी, हाँ।
तांडव से Ajji बनी, Ajji की वजह से Bhonsle बनी। तो somewhere things started changing, but when Ajji got made in 2016, and this something I was telling people in every interview कि मैं 2003 जनवरी में आया हूँ और 2000 एक्चुअली 17 नवंबर में Ajji रिलीज़ हुई। That's almost 15 years. I said जब उस दिन अगर मैं दादर पे उतरता और कोई मुझे कहता कि भाई तेरी किस्मत में ना 2017 में रिलीज़ है, उसके पहले कुछ नहीं होगा तेरा, मैं सीधा वापस चला जाता।
तो जो प्रोडक्शन हाउसेज हैं या जो बड़े लोग हैं जिनके हाथ में है फिल्में बनवाना या फिल्में शेल्फ करना, गुस्सा है उनको लेकर?
हम्म,
नहीं।
बिल्कुल है, और वो गुस्सा Ajji में है।
हम्म।
तो Ajji is a very angry film. तो जब लोग पूछते हैं कि is that anger that anger of the old woman, I am like yes, within the the दायरा ऑफ that film. उसके बाहर मैं साठ साल की औरत नहीं हूँ, तो मुझे नहीं मालूम वो गुस्सा फिजिकली कैसे फील होता है। तो मैं सिस्टम के खिलाफ जो गुस्सा है, मैं उसको उनके वायर फिल्म में एक जेंडर का रूप देता हूँ, बट वो गुस्सा बिल्कुल है।
Bhonsle देखी थी मैंने और जब Ajji भी देखी थी। एक चीज़ जो कि मुझे शायद याद आ रहा है, आपने शायद की थी इस बात, इस बारे में बात या नहीं की थी, हैबिटेट वाली स्क्रीनिंग में, अबाउट जो स्ट्रे कैट्स और स्ट्रे डॉग्स हैं आपकी फिल्मों में, और मुझे नहीं पता Joram में कितना आपने इस्तेमाल किया, बट जो भी Mumbai में शूट हुआ है दोनों ही फिल्में, उसमें बहुत ज़्यादा आपने उनको इस्तेमाल किया है।
हम्म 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 हम्म
और ये नहीं है कि मेडअप सा लग रहा है कि ट्रेंड आपने जानवर रखे हैं, वो पता चल रहा है कि हाँ ये सड़क के ही जानवर हैं और यहीं पर रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्या वजह है उसकी?
ये मैं एक दिन बात कर सकता हूँ, मतलब 24 घंटे बात कर सकता हूँ इस पे।
हाँ, I really like that answer. मतलब मुझे पता है कि आपने क्या आंसर दिया था, I just wanted to want you to, uh, tell me थोड़ा डिटेल में।
हम्म, hmm. If I, if you, if you allow, I will just take a few steps back.
बिल्कुल।
तो इस एक, uh, I, I am assuming, but her artist जो थ्रू आउट देयर करियर अपने आर्ट के साथ मोर और लेस ट्रू रहने की कोशिश करता है ना, एक, uh, एक अजीब सा स्पिरिचुअल चैनल खुल जाता है आपके आर्ट के थ्रू।
हम्म।
और ये मैं जैसे काफका, वैन गॉफ, मैं उन आर्टिस्ट जो बहुत टॉर्चर्ड थे उनको मैंने एकदम चबा डाला है। I have just read and tried to understand them, Ritwik Ghatak, so deeply to see कि did they go through what I am going through. And I realized a lot of them had this strange channel that was opening up, which most of them can't explain in words.
Hmm.
So when that started happening with me, मैं I found कि मैं जानवरों के साथ कम्युनिकेट कर सकता था। और मुझे जानवर जनरली पसंद है। Every creature other than man, I am sort of, I feel drawn to.
<laughs> सब मतलब सब, चूहा, बिल्ली, छिपकली, जोंक, स्नेल।
सब, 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 सब। Snake, I am not scared of snakes.
snake मुझे बहुत फैसिनेटिंग लगते हैं सांप यार, बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग।
बहुत फैसिनेटिंग लगते हैं।
मैं अभी भी नेट जियो के वो ना एपिसोड्स खोल खोल कर देखता हूँ यूट्यूब पर।
हाँ, मुझे बहुत फैसिनेटिंग लगता
रात रात को तीन तीन बजे उठ के यूट्यूब देख रहा हूँ क्या तो सांप की वीडियोस।
है। इट्स अबाउट आप किस माहौल में मिलते हो उनसे। अगर आप अपने ये माहौल में मिलोगे तो वो इतने डरे हुए होंगे कि वो आपको डरा देंगे।
आई हैवंट मेट एनी.
उनके माहौल में मिलोगे, उनकी एनर्जी में कोई आपको हार्म नहीं करेगा। वो हार्म करने पैदा नहीं हुए, वो डर के मारे हार्म करते हैं। That is a blanket rule across the world.
Her species का यही।
इंसान का भी, जब तक आप किसी को थ्रेटन ना करो वो अटैक नहीं करेगा, वो अटैक करना नहीं चाहता।
ट्रू।
एक if I if I am at the liberty to speak openly about my politics, एक BJP भी अब इतनी मॉन्स्टर बन गई है क्योंकि वो सत्तर अस्सी साल का अपना डर लेकर आए हैं।
प्लीज यार, हम तो हैं ही है, हम तो यही। हाँ बिल्कुल।
वो इतने डरे हुए थे कि यार हमको ख़त्म कर देगी ये दूसरी कौम कि हम अब राक्षस बनकर ख़त्म कर देते हैं उनको। It comes from fear. So fear is actually everybody's biggest enemy. तो anyway, coming back to the cats and dogs, of course happy to.
But will come back to this also. या
तो Ajji में इट वाज एन एक्सपेरिमेंट. हमारे पास पैसे नहीं थे, वो पूरी फिल्म एक करोड़ में बनी है। मुझे वो मैंडेट दिया था, दिया गया था, इतने में बनाओ नहीं तो मत बनाओ।
वाह वाह।
और तब सारेगामा एक एक करोड़ की बहुत सारी फिल्में बनाने की कोशिश कर रही थी और आसान नहीं है क्योंकि वो तीन या चार ही बनी, उसके बाद उनका मैंडेट ही चेंज हो गया कि वो नहीं बना पाए। तो एक करोड़ में मैं एनिमल रैंगलर तो ला ही नहीं सकता।
हम्म।
तो मैंने अपनी टीम को तैयार किया। वो चौल जहाँ हम शूट करने गए, तो मैं कई दिन शूट के पहले मैं बार बार गया वहाँ पे और मैं कुत्तों के साथ दोस्ती करने की कोशिश करी, जैसे क्योंकि जब 40-50 लोग एक क्रू के आ जाएंगे वो तो एकदम बिखर जाएंगे।
हम्म।
It's too intimidating that energy. So I kept going kept going to make them comfortable कि शूट के वक्त ये लोग रहेंगे यहाँ पे और कोई इनको भगाएगा नहीं और सब कोई शांत रहेंगे, नो सडन मूवमेंट्स। तो मैंने उनको शांत करके इन्वॉल्व कर दिया। और Ajji जो हमारी थी सुषमा देशपांडे, उनको कुत्तों से बहुत डर था।
हम्म। ओके।
तो मैंने उनको कहा you just trust me and you just do your thing, आप रिएक्ट मत करो, ये अपना काम कर जाएंगे। और ऐसा हुआ कि शूट के दिन जब भी हम शूट कर रहे थे, वो रात को घूम रही है, ढूंढ रही है चीज़ें, जा रही हैं वो धावले के कंस्ट्रक्शन साइट पे, ये कुत्ते खुद ब खुद आ जाते और मेरे एडीज थोड़े पैनिक हो जाते कि यार अभी अगले टेक में नहीं आए तो लाइक भरोसा रखना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
अब वो मेरे हाथ में भी नहीं है, मेरे हाथ पैर भी ठंडे हो रहे हैं कि ये कंटिन्यूटी मेंटेन नहीं कर पाए तो एडिट पे मेरी ही लगने वाली, आप लोग तो रहोगे नहीं, भरोसा रखते हैं।
हाँ। हाँ।
और यही हुआ, कुछ टेक्स में थे, कुछ टेक्स में नहीं थे और हम घबराए हुए थे। तो मैंने बोला यार मैंने अब भरोसा रखा है तो पूरी तरह रखना पड़ेगा। और एडिट में जब हम एडिट कर रहे थे, मेरे एडिटर ने कहा कि क्या करूं मैं उनके लिए, उनकी कंटिन्यूटी के लिए कट करूं? मैं बोला नहीं, let's cut for the story, देखते हैं क्या होता है।
हम्म।
और वो टेक्स जो रही उनमें कुत्ते थे, जो निकल गई उनमें कुत्ते नहीं थे।
हाँ। Yeah.
रोंगटे खड़े हो रहे मेरे बोलते हुए। It's bizarre, हमने प्लान नहीं किया, हमने सिर्फ भरोसा किया। एग्जैक्टली वो कंटिन्यूटी देकर उन्हीं गुड टेक्स में थे। ऐसा जब छह टेक्स हुए, मैंने एक टेक रखा, बाकी पांच टेक में वो कुत्ते नहीं थे।
हम्म।
It's like उनको पता था कौन सा टेक में रखने वाला हूँ।
Bhonsle?
तो Bhonsle में कुत्ते तो थे ही उस चौल में, बट Bhonsle के साथ मैं तीन चार सबटेक्स्ट बिठाना चाहता था, एक कौवों का, एक चूहों का और बिल्लियों का।
हम्म। बिल्लियों का।
तो चूहे और कौवे तो स्कैवेंजर्स हैं और उन कौवों का एक पास्ट लाइफ का एक कनेक्शन, डेथ के साथ एक कनेक्शन है। तो मैं एज मेटाफर एंड मोटिव्स उनको यूज़ कर रहा था। But with cats, like I did with dogs and Ajji, I wanted them to be the silent observers of Bhonsle. तो सेम रूल्स I said कि कोई सडन मूवमेंट्स नहीं करेगा, उनको आने दो, हम जब खाएंगे उनको भी खिलाओ, उनको कंफर्टेबल कर दो, क्योंकि हम साठ सत्तर लोग हैं यहाँ पे, वायर्स हैं, लाइट्स हैं, चिल्लम चिल्ली हैं, वो रहेंगे नहीं यहाँ पे unless you make them very comfortable.
हम्म। हाँ।
तो पूरी क्रू ने दोस्त, दोस्ती कर ली बिल्लियों के साथ, और जिनको डर था उस फिल्म के बाद उनका डर निकल गया। तो the cats were almost like a part of the crew. And those moments, that one moment when Bhonsle sits in front of Ganpati in silence, I didn't plan the cat.
हाँ। उसमें बिल्ली।
That was a gift from somewhere. We started rolling and that cat entered. और वो धीरे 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 आकर नज़दीक आकर बैठती है। ऐसा नहीं है कि वो आकर बैठ जाती है, वो भी अपना बिल्ड कर रही है अपना कंफर्ट Bhonsle के साथ। And when Sita enters, the cat gets up, gives me a crossing and leaves. I didn't plan that. तो देखो, ये थे शहर के जानवर। तो शहर के जानवरों के साथ मैंने अपनी ट्यूनिंग तो बिठा ली है, बट Joram में मैं ये नहीं कर पाया क्योंकि Joram शुरू होती है शहर में पर जाती है एकदम झारखंड के जंगलों और आयरन और माइंस में, और मुझे इतना टाइम मेरे पास था नहीं कि मैं वहाँ जाकर वहाँ के जानवरों के साथ दोस्ती करूँ।
हम्म। ओके। वहाँ जानवरों से दोस्ती कर।
तो जानवर नहीं है इसमें।
You are married?
I am not married.
You married?
कोई भी वो स्टेबिलिटी की जो लिस्ट है ना दस चीज़ों की, वो एक भी नहीं है मेरी लाइफ में।
नहीं नहीं, मैं जज नहीं कर रहा हूँ।
हाँ, That's okay. मैं सिर्फ I am okay being judged.
नहीं, I am not judging you only.
I know, but even if you do, I am okay with it.
I am not judging you भाई।
हाँ, नहीं, हाँ, तो
हाँ, तो क्या चल रहा है politics में
क्या चल रहा है, मतलब जू बना के रख दिया हमारे देश को।
देश की?
मतलब जंगल होता तब भी ठीक होता है, we are living in a zoo.
तो महाराष्ट्र में तो आप रह रहे हो, आपको हर तरह का एंटरटेनमेंट मिल रहा है। फिल्में आपकी बन रही हैं, वहां से एंटरटेनमेंट है। आपकी politics में कितना एंटरटेनमेंट है?
एंटरटेनमेंट तो है,
महीने महीने भर बाद सीएम मिलता है आपको, फिर वो दो साल बाद चेंज हो जाता है।
पर देखो इसको आप आप एंटरटेनमेंट की तरह देख सकते हो क्योंकि हम एक बहुत ही प्रिविलेज्ड स्पेस में बैठे हैं और हमारे जान के लाले नहीं हैं, बट जिनके हैं उनको ये इतना एंटरटेनिंग लगता नहीं है।
<laughs> हम्म।
And that's a big chunk of the population that goes unreported, unaddressed, without a voice.
ऑब्वियसली, मतलब मैं
तो यही है कि I've also lost my sense of humor in ever since the BJP came to power.
हाँ, या I can see,
I try very hard, but I like I can't laugh, man, because I'm I feel I'm too privileged if I laugh.
see
I'm laughing because I am protected by my privilege. तो उसके साथ भी मेरा एक बहुत कॉन्फ्लिक्टेड रिलेशनशिप है मेरे सेंस ऑफ ह्यूमर के साथ।
ट्रू।
<laughs>
क्या क्या है प्रॉब्लम्स देश में अगर आप बात करें तो?
इतना मैक्रो सवाल है।
नहीं नहीं, बहुत मैक्रो <laughs> वहीं पे आ रहा हूँ कि आर्ट पर, मतलब अपने फील्ड के थ्रू अगर आप बात करें तो, क्योंकि मुझे नहीं पता कि इंडस्ट्री कितनी इस्लामोफोबिक है इस समय पर, क्योंकि
हम्म। अगर नहीं भी है, डरी हुई तो है, क्योंकि जो अमेज़न और तांडव, वो शो तांडव के साथ पहले से ज़्यादा डरी है, क्योंकि वो तांडव जो शो के साथ जो हुआ था अमेज़न के साथ, उसके पहले तब भी कोई रिस्की डिसीजंस ले रहे थे वो।
हाँ पहले से ज़्यादा डरी है। हम्म,
और even if it was in a small way, in a token way, एक सेक्रेड गेम्स में, उन सारी शोज़ में, पाताल लोक में ये politics डालने की कोशिश रही है।
हम्म, हम्म,
बट तांडव के बाद the I N B ministry has gotten so actively involved and there's such a strong uh, surveillance on everything, और सेंसर भी शायद जल्द ही ओटीटी को पूरी तरह कंट्रोल करेगा कि डर तो है।
हाँ,
और वो ऑटो सेंसरशिप इतना स्ट्रांग है कि वो मटेरियल तक पहुंचते पहुंचते आप इतने ऑटो सेंसर हो चुके हो कि बाद में सेंसरशिप का कोई काम नहीं रहता।
Joram में है ऐसा कुछ जो आपको लगता है कि सर्टिफिकेट मिलने में प्रॉब्लम आएगी?
डेवलपमेंट डेवलपमेंट politics को लेकर तो खुल के हमने बताई है कि आप जैसे पिछले दो से तीन साल में हज़ारों हेक्टेयर फॉरेस्ट लैंड उन्होंने ऐसे क्लियर किया है नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट इंडिया में बिना पार्लियामेंट में उसका जिक्र हुए।
हम्म। एक्वायर किया हाँ। हम्म।
तो इन सारी चीज़ों पे तो हमने खुल के बात की है। बट अभी that is the miraculous thing.
और जी को इससे प्रॉब्लम नहीं थी।
That's why I said, you know, that there are some people, like one out of hundred, who have the courage to back a film, back one such film once in a while, and hopefully that film makes a difference. To me, वो फिर दायित्व मुझ पे आ जाता है to make it as accessible as possible, क्योंकि मैं उसको इतना नीच कर दूंगा तो फिर जी का नुकसान होगा। तो कहीं ना कहीं वो मुझे वो मौका दे रही दे रही है Zee to make a film that's accessible.
hmm.
I am going to try to reach out to as many people as possible.
तो तब आपकी जब फ़िल्में शेल्व हुई थी तब ये इस वजह से कि लोगों को भरोसा नहीं था कि अच्छी बना पाएँगे कि नहीं बना पाएँगे, ये एक तरह से रीजन।
हर बार अलग कारण था, क्योंकि मोस्टली देखिए 2010-11 में ही ये स्टूडियो सिस्टम पूरी तरह इस इंडस्ट्री को टेक ओवर कर गई।
politics आपकी कभी कारण रहा है?
उसके पहले इंडिपेंडेंट प्रोड्यूसर्स ही थे, आपके यशराज और धर्मा भी इंडिपेंडेंट प्रोड्यूसर्स थे।
हम्म।
तो वो सारी फिल्में इंडिविजुअल एंटिटीज थी जो पैसे डाल रही थी। तो किसी के पैसे आते आते नहीं आए, किसी के शायद अंडरवर्ल्ड के पैसे थे तो उनको कोई धमकी मिली तो वो बैकआउट कर गए, क्या मालूम। बट वो हर फिल्म पे अलग कहानी थी। तो इंडिपेंडेंट प्रोड्यूसर्स के साथ वो थोड़ा रिस्क रहता है, क्योंकि वो आज उनके हाथ में पैसा है तो छः महीने बाद वो रियल एस्टेट में डाल देंगे।
हम्म।
तो अभी बना सकते हो तो बनाओ, स्टार मिल गया आपको तो बनाओ।
हाँ।
तो बहुत सारे बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं होती।
कभी लोगों ने आपकी फ़िल्में बनाने के लिए मना किया है क्योंकि आपकी politics बहुत ज़्यादा एंटी?
वो मुंह पे तो कभी नहीं कहते।
कभी भी नहीं। आपको पता चला है कभी?
हाँ, बिल्कुल पता चला है, बिल्कुल पता चला है, स्पेशली पिछले तीन चार सालों में तांडव के बाद।
कौन लोग? बड़े लोग?
मैं उनका नाम नहीं ले सकता।
नहीं नहीं नाम नहीं मतलब, लेकिन बड़े लोग।
हाँ, बड़े लोग, क्योंकि क्या है, आईएनबी मिनिस्ट्री सबके साथ मीटिंग्स करती है और सबको
हम्म। इवन सरकार भी, हमने सीए के टाइम पे देखा था, कई लोगों को बुलाया था इन लोगों ने बताने के लिए कि देखो कितने फायदे हैं इसके।
हम्म। बिल्कुल हाँ। हाँ, और वो जो सेल्फी ली गई थी हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ, वो ऐसी कॉन्वर्जेशंस तो उस चीज़ की आड़ में होती हैं।
हाँ। हम्म।
तो बिल्कुल है कि पिछले चार साल में उन प्रेशर तो बड़े बड़े लोगों पे इवन मोर है, ज़्यादा है, कि क्योंकि आप एक छोटी फिल्म 10-15 करोड़ की बनाओगे और दो साल में उसकी रिलीज़ हो जाएगी, आप कमा लोगे, आप बच जाओगे। बट अगर आपका हज़ार करोड़ राइड कर रहा है इंडस्ट्री पे, you have that much more to lose. तो उन पे प्रेशर तो कई ज़्यादा बना रहता है।
तो जिस पे प्रेशर बन रहा है, do you blame those people, those artist, those producers, directors?
I don't know, that's very complicated because every such artist and producer has, like I said, so much money riding on them कि वो आर्टिस्ट ने अगर एक ऐसा ऐसा डिसीजन लिया जिससे वो सारे लोग कॉम्प्रोमाइज़ हो गए, एक छोटी सी इंडस्ट्री कोलैप्स हो जाती है उस इंसान के साथ।
Hmm.
So is it is it easy to take those decisions? I don't I don't know because I am not in that position.
But people do उनको क्रिटिसाइज किया जाता है, not I am not talking about Akshay Kumar जो कि clearly he supports the government, but people like Aamir Khan या शाहरुख खान, तो वो जब जाकर
hmm हम्म हम्म। जैसे शाहरुख ने अभी अपनी वॉइस दी पार्लियामेंट वाले वीडियो पे।
पार्लियामेंट वाले के लिए, तो he was criticised a lot.
या
Do you think that's fair या you don't have an opinion?
it's very difficult to be in that position.
है ना?
What kind of threats those people are receiving is anybody's guess. उसका बच्चा तो जेल जाते जाते बच गया था।
नहीं, he went to jail. हाँ, ऑब्वियसली, बट वो लॉकअप में गया था, बट हाँ, केस, हाँ।
हाँ मतलब लॉकअप में गया था बट वो जेल जेल तो नहीं गया ना। हाँ। तो that pressure can be so crushing that a person can have a heart attack and die. So I don't know what that pressure feels like, so I would not judge them.
Have you met Shahrukh Khan?
No, I haven't.
और वैसे बड़े सितारे?
The three Khans I've never met because I never worked with them. But Bunty और बबली पे I've worked with the Bachchan. उनकी पहली फ़िल्म थी एक साथ, बाप और बेटे की।
हम्म। तो क्या आप आगे करना चाहते हैं काम? कहानियाँ हैं आपके पास रेडी?
बिल्कुल है, सालों से है, बट यही है कि मेरी हर कहानी में वो कॉमेडी भी हो, दो कॉमेडीज़ भी हैं, तीन लव स्टोरीज भी हैं, उसमें मेरी politics तो होगी।
हम्म। ऑब्वियसली।
मैं politics को अलग रखकर बन, नहीं बना पाऊँगा, क्योंकि फिर उसमें मैं अपनी डायरेक्टोरियल वॉइस नहीं ला पाऊँगा, तो वो फिल्म पिट ही जाएगी, क्योंकि कोई एक दिशा नहीं होगी उस फिल्म की। तो वो क्या स्ट्रगल्स होंगी मैं अभी तक प्रिडिक्ट नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि चार पाँच छः सात साल पहले तक ये दुनिया अलग थी। जब Ajji और मेरी शॉर्ट फिल्म बनी one year after the BJP came to power, तो उसके पहले मेरी फिल्में शेल हुई not because of the politics of it, because of other reasons.
हम्म। हाँ।
But after the BJP came to power, my films have been getting made, but they're small films. I never came back to the Yashraj space that I was in. Now when I go back there, I don't know what struggles I'll face.
hmm. उधर से होता है कुछ ऑफर आता है कि आओ काम करो उसके बाद से?
बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है। जैसे Bhonsle रिलीज़ हुई 26 जून 2020, मुझे डेट याद है, क्योंकि उसके बाद एक हफ्ते तक मुझे बहुत सारे बड़े-बड़े ऑफर्स आए, बड़े-बड़े शो का शो रनर होना, और मैं हर कॉल जो आता था, मैं हर इंसान को कहता था मेरे पास 16 स्क्रिप्ट्स हैं, सुन लो, मुझे ऐसे हर चीज़ पे अटैच करने की कोशिश मत करो, क्योंकि तुम Bhonsle देखकर मुझे कॉल कर रहे हो, तो तुमको कुछ तो दिखा होगा वहाँ पे, और वो मेरी वॉइस है, तुम मुझे शो पे अटैच करके मेरी वॉइस को मार रहे हो।
हम्म। हम्म।
बट किसी को मेरी स्क्रिप्ट नहीं सुननी थी, मुझे अटैच करना था, क्योंकि studio executives they do a job, उनका काम है कि ये गाड़ी बनानी है, पुर्जे इकट्ठा करो, पुर्जे अटैच करो, गाड़ी बन जाएगी। ऐसे मैं पुर्जा नहीं हूँ। तो if you if you are moved by my film, talk to me as an artist.
Hmm.
But nobody wanted to make my films, they wanted to attach me.
तो आपको पैसा मिल जाता है ना, आपको पैसे के लिए काम नहीं,
ढेर सारे पैसे, पैसे मिल जाते, बट वो एक वन वे स्ट्रीट है, और मैंने बहुत सारे अच्छे फिल्म मेकर्स को ख़त्म होते हुए देखा है।
आपको कभी नहीं करना पैसे के लिए काम, आपने अभी तक नहीं किया।
करना है, बट मैं अपनी वॉइस को त्याग कर नहीं करूँगा।
हम्म।
अगर वो बीच का एक रास्ता मिल जाए तो मैं करूँगा। तो होपफुली Joram के बाद, क्योंकि इस पर एक बड़ी स्टूडियो है जिसने एक बहुत बड़ा रिस्क लिया है, मनोज हैं जो फैमिली मैन के बाद मतलब दस गुना और बड़े हो गए।
He is huge, he is huge.
तो with this the doors are already open, my options expand. Now, will someone have the vision and the courage and the empathy to allow me to make my film my way at that scale? I don't know. But इस इंडस्ट्री में, बॉम्बे की इंडस्ट्री में एक चीज़ लैकिंग है जो आपको केरला में, बंगाल में, असम में दिखेगा, Brotherhood दिखेगा। वो सारे फिल्म मेकर्स एक दूसरे की फिल्मों पे प्रोड्यूसर होते हैं, राइटर होते हैं, एक्ट कर, डायरेक्टर्स एक्ट कर, कर जाते हैं just to empower each other.
हम्म। हाँ,
वो आपको यहाँ नहीं मिलेगा।
यहाँ नहीं है ऐसा। अनुराग ने किया है तिग्मांशु की फिल्म में काम
अकेला अनुराग ही था जिसने वो ये स्पिरिट थोड़ा इन्फ्यूज़ करने की कोशिश करी, बाकी बहुत कम करते हैं।
बरकरार।
एक तिग्मांशु भी करता है, अनुराग की फिल्म में काम करता है, बट एज अ जॉब।
हम्म।
आप केरला में जाओगे, ये लोग they come in as co producers, don't take money and they do a do a role so that the film gets empowered. वो स्पिरिट बहुत लैकिंग है यहाँ पे।
आपको नहीं मिला ये वाला फेवर कभी? फेवर मतलब ऐसी दोस्ती या ऐसा कंपेनियनशिप?
मैंने कभी मांगा नहीं क्योंकि वो स्पिरिट ही नहीं है, बहुत कम है यहाँ पे वो स्पिरिट।
हाँ, मांगना पड़े तो फिर।
और यहाँ हम कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी आयरनी है शहर में कि ये शहर इस देश का फाइनेंशियल कैपिटल है और अब यहाँ चले आते हैं आर्ट बनाने। एक अमेरिका में भी एलए और न्यूयॉर्क जुदा है। आप आर्ट करने न्यूयॉर्क जाते हो, पैसे कमाने एलए जाते हो आर्ट इंडस्ट्री में। केरला में फॉर एग्जांपल आपको वो चीज़ नहीं दिखेगी, वो फाइनेंशियल ऑब्सेशन नहीं है लोगों का, पैसे बनाती हैं फिल्में बट आप करते हो आर्ट और ब्रदर Brotherhood के लिए। तो यहाँ पे even if you want to do something in solidarity, the system is, the ecosystem is not conducive, क्योंकि हर चीज़ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन को लेकर ही ओरिएंटेड है। और ये सारे लोग, अनुराग ने भी स्ट्रगल की, विक्रम मोटवानी ने स्ट्रगल की, जब तक आप एक फेस नहीं लाते हो आपकी फिल्म नहीं बनती।
हाँ,
तो वो केरला में तो नहीं है। आप डायरेक्टर को कास्ट करके उसको फेस बना देते हो, वो हिम्मत आप रखते हो, पर यहाँ वो बहुत मुश्किल है करना। And somewhere because I, if I just to finish my thought, because Anurag and Tigmanshu and Sudhir and Hansal in the early 2000s, वो थोड़े चार पांच लोग एक साथ एक लड़ाई लड़ रहे थे, विशाल, things became a little easy for the rest of us.
हम हाँ, please please. हाँ,
जिस तरीके की फिल्में मैं आज बना रहा हूँ, मैं शायद इस इसके बारे में सोच ही नहीं सकता अगर इन पांच लोगों ने तब फाइट नहीं मारी होती।
हाँ।
बट उसके बाद मुझे ये एनर्जी फिर कभी दिखी नहीं,
आप इनकी फिल्में देखते हो? फिल्में देखते हो वैसे?
बहुत कम,
और ओटीटी वेब सीरीज?
एक भी सब्सक्रिप्शन नहीं है मेरे पास।
तो इनकी फिल्में अपने जो कि दोस्त हैं जिनके आपको लगता है कि उनके काम करने की वजह से आप आज काम कर पा रहे हैं, इनकी फिल्में देखते हैं आप?
हम्म। पुरानी फिल्में देखी है?
आने वाली जो नई जुबली भी नहीं देखा?
हम्म, नहीं देखी, बहुत बहुत कम देखता हूँ।
और आपसे आप ये कहते भी नहीं है लोग कि भाई देखो
हाँ हाँ बिल्कुल कहते हैं, और वो जानते हैं, अब उनका भरोसा उड़ गया है मुझ पर से, हाँ ये तो देखेगा भी नहीं।
कि अब तो हो गया <laughs> कि नहीं देखेगा।
और मैं कहता हूँ कि अगर चाहते हो देखूँ तो पेन ड्राइव पे दे दो।
मैं वो सब्सक्रिप्शन लेकर, क्योंकि वो भी एक, मैं भी इंसान हूँ, वो एक ड्रग की तरह है यार। वो एक बार आप सब्सक्रिप्शन ले लो तो हर दिन कुछ देखने का मन करता है और उससे फिर काम नहीं हो पाता है।
हाँ। ट्रू।
And I have seen a lot of writers and film makers their work start suffering, क्योंकि ये इतने घंटे हर दिन के वो दे देते हैं देखने को और फिर वो जस्टिफाई करते हैं कि हम देख रहे हैं क्योंकि ये हमारा होमवर्क है। मतलब यार मत बनाओ खुद को, सॉरी फॉर माय लैंग्वेज.
कोई बात नहीं।
तो हाँ, मैंने सब्सक्रिप्शन तो नहीं ली, बहुत कम देखता हूँ, बट uh, कभी कभार देख लेता हूँ। मतलब अगर जुबिली अभी रिलीज़ हुई है तो मैं आठ महीने बाद देखूंगा इत्मीनान से, जब ये प्रेशर नहीं रहेगा मेरे सर पे कि ओपिनियन दे दो, हाँ दुनिया ये सोच रही है इसके बारे में, ऐसे मैं शांति से देखूंगा।
कि भाई देखना है, देखना। हाँ।
फिर मैं अपने आप आकर तुम्हारे साथ एक ड्रिंक पीऊंगा और तुमको मेरी ओपिनियन दूंगा। तो अब वो समझ चुके हैं मुझे, तो दे अलाउ मी that.
Drink करते हो आप मतलब?
छः महीने में एक बार, हाँ, बहुत कम।
अच्छा। तो बड़ा ऐसे आदर्श आर्टिस्ट हो ना आप तो, बिल्कुल सोबर।
नॉट रियली, होना नहीं चाहता था, बट थर्टी वन की उम्र में 2010 में मुझे हार्ट अटैक हो गया था।
हाँ, बट ओके।
वो जो फिल्में शेल्व हो रही थी मुझे, या हाँ, तो मैं बहुत, मुझे पता नहीं था कि मेरे अंदर एंग्जाइटी इतना फिजियोलॉजिकली डैमेज कर चुकी है।
43? नहीं यार।
तो वो आर पार था, मैं forty minutes I was out और मैं वापस आया, it's like a second life. तो I have to be clean because my heart can't take it.
हाँ।
I have difficult days and easy days.
<laughs> बहुत अच्छा लग रहा है बात करके। <laughs> बहुत एकदम अंदर से ना फ्रेश फील हो रहा है।
Heart attack के बारे में सुनकर,
नहीं, जनरल बात करके। सेंस ऑफ ह्यूमर तो बरकरार है आपका।
हाँ, क्योंकि
40 मिनट बाद निकला है लेकिन निकला जरूर है।
तुमने उंगली की है तो वो निकल रहा है।
सॉरी। हाँ जी, तो ये सेगमेंट है हमारा, हम 5 सवाल पूछते हैं और जेन्युइनली बताऊं इस सेगमेंट का हमने नाम अभी तक नहीं सोचा है।
हाँ, हम्म, ठीक है,
तो हम कुछ सोच रहे थे पहले, फिर वो नाम वर्क नहीं किया, तो हम इसको 5 सवाल हैं ये, तो ज़्यादा आपको तफसील से बताना हो किसी के भी बारे में आप बता सकते हैं, वन वर्ड जवाब देना हो वन वर्ड जवाब दे सकते हैं।
हम्म, हम्म, ठीक है, ठीक है।
पहला सवाल मेरा यह है कि Mumbai के अभी वाले दिन या कलकत्ता के वो वाले दिन?
Mumbai
Any day.
any day. I don't like Mumbai, मुझे यहाँ मरना नहीं है। मैं पहला मौका मुझे मिले मैं बम्बई छोड़कर कहीं और जाकर अपना आर्ट प्रैक्टिस करूँ, बट कलकत्ता जब मैं छोड़ के निकला था वो शहर मर चुका था, मर नहीं रहा था।
हम्म।
मैं वापस नहीं जा सकता।
अब do you go back?
No, my father passed away in 2019, उनको अल्जाइमर्स हो गया था। तब तक मैं वापस हर साल दो बार तो जाता उन्हीं के लिए।
जाते रहते थे। अब you don't have any reason to go.
Nothing, I have nothing there and I don't even want to look for reasons. I was done with Calcutta.
Okay.
उस शहर में ना लोग उसको बहुत रोमांटिसाइज करते हैं, है कुछ बहुत प्यारी चीज़ें, इस हिस्टोरिसिटी एंड इट्स कल्चर, वो तीन से छः दिन लास्ट करती है। सातवें दिन से आपको उसका रॉट दिखेगा, क्योंकि रे के बाद कुछ किया नहीं उन्होंने, रे को लेकर पकड़ पकड़े बैठे हुए, and that's just very disheartening.
पोइट्री या प्रोज? मतलब पोइट्री, आपकी जो पोइट्री आप लिखते हो, प्रोज में फिल्में भी और नॉवेल्स भी, शॉर्ट स्टोरीज भी।
हम्म। दोनों, क्योंकि जो एक फ्रीडम है पोइट्री में, वो जो जिस चैनल की बात कर रहा था ना, वो चैनल एकदम अनहिंडर्ड है पोइट्री के साथ, because nobody is expecting something from your poetry, you are doing it because it's inside you.
हम्म।
Prose में स्ट्रक्चर, रीडर और व्यूअर के एक्सपेक्टेशंस, वो सारी चीज़ें मायने रखती हैं। तो both for different reasons.
Manoj Bajpayee in the Family Man या Manoj Bajpayee in Bhonsle and Joram और अलीगढ़?
ये कैसा सवाल है, मतलब मैं कैसा जवाब दूंगा इसका?
मतलब एज अ viewer.
No, definitely the Aligarh and the Bhonsle and Tandav and all those films, because there is uh, that man, how much ever he is above the ground, उससे I think four, चार गुना ज़्यादा he is there below the ground. तो Family Man उस utilize ही नहीं करती उनको. Family Man, thank God for Family Man, so that you know we got a chance to make bigger films with him.
हाँ,
But uh, you replace him in Family Man, it still works.
yeah,
But you replace him in an Aligarh and a Bhonsle or a Tandav, the film just collapses.
it doesn't.
It becomes a lesser film.
Hmm. और फिल्म्स रिलीजिंग इन थिएटर या films releasing on OTT platforms, या you don't see a difference?
ये भी नो नो ये भी मुश्किल है इसका जवाब देना, because OTT has made me. My films don't stand a chance in theaters, never released in theaters. Bhonsle never saw the inside of a theater except for festivals.
Festivals.
Yet, what the OTT space cannot provide is that experience of a community, जो मैं बहुत मिस करता हूँ आर्ट में, क्योंकि मैं एक OTT film maker ही हूँ, कहलाता हूँ, क्योंकि मेरी शॉर्ट फिल्म भी सीधे यूट्यूब पे गई।
Hmm.
But I came to this art because I didn't want to be sitting in a room all alone all my life and writing. I came to engage with people. तो वो कम्युनिटी एक्सपीरियंस OTT से चली गई है। तो दोनों इम्पॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं ये दोनों अपना हाथ मिला लें और एक हाइब्रिड, एक परमानेंट हाइब्रिड सोल्यूशन निकल आए तो it would just benefit everybody.
अब मेरा आखिरी सवाल ऑल्टरनेटिव और पैरेलल cinema या मेन स्ट्रीम cinema था, पर हम तो खांचे में बांट ही नहीं रहे हैं, तो मैं <laughs>
हाँ, मैं तो कभी नहीं बांटता, क्योंकि वो लाइंस ड्रॉ करना ना असंभव है, और अगर हम करें तो we are doing a disservice to those film makers.
हाँ जी। हम्म। चलिए, ये था जी, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत शुक्रिया, thank you so much.
Thank you, मुझे भी अच्छा लगा। Thank you, thank you.
ये हमारा कैमरा है न्यूज़ क्लिक का, अगर आप इसमें कुछ बोलना चाहते हैं ताकि लोग हमको सब्सक्राइब कर लें, ये जो हमारा नया शो बना है इसको आगे चलकर देखते रहें।
हम्म, अच्छा, हाँ, शो का नाम क्या है?
NC Hangout नाम है, और आपको कैसा एक्सपीरियंस लगा तीन चार कट्स के बावजूद, वो आप बता दीजिए।
NC Hangout. हम्म। <laughs> NC Hangout में बहुत मज़ा आया बात करके। न्यूज़ क्लिक को आप सब्सक्राइब करें और देखते रहें, क्योंकि इसके लिए आपको पैसे नहीं देने पड़ेंगे।
हाँ जी बिल्कुल।
Please, <laughs> thank you,
<laughs> We are ad free. Thank you so much Devashish, thanks, thanks a lot.
thank you.